नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रही हूँ कि त्रिपुंड धारण करने से और जो भस्म लगाते हैं, भस्म माथे पर त्रिपुंड धारण करते हैं, उससे क्या लाभ है और इसकी क्या महिमा बताई गई है। शिव पुराण में ये लिखा हुआ है कि ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, देवता, मुनिगण भी इस महिमा का बखान नहीं कर सकते। फिर भी मैं प्रयास करती हूँ कि आपको बता सकूँ। जो भस्म धारण करते हैं उस पर भगवान शिव अति प्रसन्न रहते हैं। भस्म त्रिपुंड लगाएं, भगवान शिव का ध्यान उन पर बना रहता है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भगवान शिव के ध्यान में रहते हैं। भगवान शिव के तरह वह अपने माथे पर त्रिपुंड लगाते हैं, भस्म लगाते हैं, भगवान शिव के भक्त होते हैं, तो उन पर तो कृपा भगवान शिव की बनी ही रहती है। और इस प्रकार जो आचरण करते हैं उनको शिवलोक की प्राप्ति होती है। तो जो भस्म और त्रिपुंड लगाए उसके लिए बहुत बड़ी महिमा बताई गई है कि त्रिपुंड धारण करने से, भस्म धारण करने से जो किसी को रोकता रोकता है या दंड देता है तो उसे चांडाल के समान ही समझना चाहिए, वो चांडाल के समान है। तो कभी किसी को इन सब चीज़ों से नहीं रोकना चाहिए और श्रद्धापूर्वक त्रिपुंड का, भस्म का हमें प्रयोग करना चाहिए, धारण करना चाहिए। शिव जी की जब भी पूजा करने बैठें, विशेष जब आप वैसे तो नित्य करते हैं, समय मिले तो लगाते हैं, नहीं भी लगाते हैं तो कोई बात नहीं, पर विशेष पूजा जब आप करने बैठे तो आप ज़रूर लगाएं। शिव की पूजा के समय शिव बनकर ही बैठना चाहिए, ऐसा कहा गया है। तो त्रिपुंड के बारे में ये बताया गया है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, अन्य सभी जातियाँ कोई भी हो तो सभी त्रिपुंड भस्म लगा सकते हैं, इसमें कोई मनाही नहीं है किसी को लगाने में। जिसे कोई मंत्र नहीं आता वो ओम नमः शिवाय बोलते हुए इसे लगाएं। तो ये बताया गया है कि इस प्रकार हमें त्रिपुंड लगाना है और सब लगा सकते हैं। इसकी बहुत ही महिमा है। शिव जी बहुत प्रसन्न होते हैं जो इस प्रकार उनके भक्त भस्म और त्रिपुंड लगाते हैं, उनकी पूजा अर्चना करते हैं। जिसे कोई भी मंत्र नहीं आता वो ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए भगवान को भी भस्म त्रिपुंड लगा सकते हैं, खुद को भी लगा सकते हैं ओम नमः शिवाय बोलते हुए। तो ये भी कहा गया है कि जहाँ पर भस्म त्रिपुंड लगाकर व्यक्ति रहता है, जिस भी देश में वास करता है, सभी तीर्थ वहाँ आकर वास करते हैं। तो बताइए कितनी बड़ी महिमा भस्म और त्रिपुंड को धारण करने की है। सभी जातियाँ करें, सभी लोग करें, भगवान शिव की पूजा करते समय विशेष करें, और वैसे भी जो भगवान शिव के भक्त हैं वो लगा सकते हैं, कोई भी हो। एक वीडियो मैंने बनाई है जिसमें मैंने आपको ये बताया कि स्त्रियों को लगाना चाहिए कि नहीं भस्म और त्रिपुंड, तो वो वीडियो आप जाके देख लीजिएगा, आपकी जो भी शंका होगी वो दूर हो जाएगी। तो इसी प्रकार त्रिपुंड लगाने की अपार महिमा है।
तो मैं आपको कितना वर्णन करूँ, जितनी महिमा बता दूँ भस्म और त्रिपुंड के बारे में जो बताई गई है वह कम है।
मैं जितनी।
तो मैं आपको यही बताऊंगी कि जब ये कह दिया गया कि ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, देवता और जो मुनिगण है, ऋषिगण है, वह भी इसकी व्याख्या नहीं कर सकते, तो फिर कौन करेगा। तो ये स्पष्ट है कि इसको लगाने से लाभ ही लाभ है, भगवान की कृपा रहती है, भगवान शिव प्रसन्न होते हैं, व्यक्ति का जीवन बदल जाता है। जो भगवान शिव के भक्त हैं वो ज़रूर लगाएं और जिनको भी अच्छा लगता हो वो लगाएं और पूजा के समय ज़रूर लगाएं, शिव जी की पूजा करते हुए। तो इसी प्रकार हिंदू धर्म से जुड़ी हुई, व्रतों त्योहारों से जुड़ी हुई और व्रतों की कथाएं भी और भगवान के भक्तों की कथाएं भी मैं आपको सुनाती रहती हूँ। ऐसी वीडियो मैं अपलोड करती रहती हूँ जो धर्म से संबंधित होती हैं। बहुत सारी जानकारियाँ, मंत्रों के बारे में भी जानकारियाँ देती रहती हूँ। तो इसी प्रकार की वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली आप तक सारी वीडियो पहुँच सके। धन्यवाद।